हाई गाईज, behavior of nouns का ये fifth part है और प्रतेक पार्ट आपके लिए बहुत important है, इसे जरोर देखें, हर पार्ट को देखें, तभी आपको समझ में आएगा चलिए, देखते हैं, इससे पहले English grammar जानने के लिए, English grammar और literature को जानने के लिए, मेरा चैनल जरो सब्सक्राइब करें, थैंक यू, चलिए देखते हैं behavior of nouns के इस group में ऐसे words हैं, जो singular और plural में इनका form नहीं बदलता है, यानि ये same रहते हैं some nouns have the same form in singular and plural, singular और plural में इनका same form रहता है, आप इन words में एस लगा नहीं सकते हैं, एस लगा करके आप जो है, इन words को plural नहीं बना सकते हैं, और हाँ, इनके साथ singular verb का ही यूज होगा singular helping verb का ही यूज होगा, छीक है, इतना आप ध्यान रखें, चलिए देखते हैं, ऐसे कौन से words हैं, जो हमेशा same रहते हैं, singular और plural में देखें, शीप, शीप भेंड, फिश, मचली, अपरेटस, उपकरर, कॉप्स, फोजी दस्ता, कॉड, ये एक प्रकार की मचली है, यूप, जोडी, सीरीज, स्रेंखला, स्वाइन, सूवर, डियर, हिरन, मींस, अर्थ या, साधन, हीथेन, नास्तिक, पैन, तसला या, तवा, स्पेसीज, जाती, या वर्ग, एमेंट्स, छतिपूर्थ, कैनन, तोप या, गोला ठीक है, ये ऐसे शब्द हैं, जिनको आप हमेशा, क्या करेंगे, एस नहीं लगाएंगे, प्लूरल नहीं बनाएंगे, और इनके साथ, सिंगुलर वर्ग का ही, यूज करेंगे, देखिए, एक्जांपल, एस सीरीज ओफ लेक्चर्स वर्ग, डिलीवर्ड ऑन दा सब्जेक्ट, यहाँ पर वर्ग लगाया गया है, एस सीरीज ओफ लेक्चर्स, जो की इनकरेक्ट है, यह हमेशा, सिंगुलर वर्ग का मैंने आपको कहा, कि यूज होता है, एस सीरीज ओफ लेक्चर्स वर्ग डिलीवर्ड ऑन दा सब्जेक्ट, यहाँ पर वर्ग लगाया गया है, तो यह सही है, और फिशेश, देखते हैं, यह सेंटेंस गलत है, क्योंकि फिशेश मैंने आपको बताया था, कि एस नहीं लगाया जाता है, इन वर्ग में, यह ऐसे वर्ग हैं, इनको आपको याद रखना होगा, ठीक, देखिए, फिशेश कैननाट लिब विदाउट वाटर, यह सेंटेंस सही है, एक जाम्स में आपके पूछ दिये जाते हैं, जैसे कॉमन इरर्स में आ जाता है, कि फिशेश कैननाट लिब विदाउट वाटर, इसमें इरर ढूड़िये, इसमें गल्ती ढूड़िये, तो आप सोचेंगे कि ये sentence सही है बट ये sentence गलत है Fishes में कभी भी yes लगा करके plural नहीं बनाया जाता यहाँ पे ऐसे ही शब्द दिये गए हैं इन शब्दों को आपको बार-बार देख करके याद करना है Thanks for watching, take care